बच्चों के विवाह के लिए अगर आप किसी भी देवी देवता के आगे विनती प्रार्थना करते हैं और देवगुरु बृहस्पति देव से जुड़ा हुआ उपाय उनके आगे कर देते हैं, कोई भी देवी देवता हो उनके आगे देवगुरु बृहस्पति देव का उपाय अगर आप उनके आगे कर दें तो आप देखेंगे कि बच्चों के जन्म कुंडली के खाने में, किसी भी खाने में उनके विवाह दोष लगा हुआ हो, वो तुरंत दूर हो जाता है। चूँकि पितृपक्ष चल रहा है और पितृपक्ष में आप गुरु से संबंधित एक छोटा सा उपाय करके देखें। मैं आपको बताऊंगी कि जो आपने शुरू में देखा है कि एक चावल का दाना वो गुरु से संबंधित कैसे है, जबकि हम सब जानते हैं कि जो चने की दाल होती है ये गुरु से संबंधित होती है, पीली हल्दी गुरु से संबंधित होती है, केसर गुरु से संबंधित होता है, लेकिन चावल का दाना किस तरह से गुरु से संबंधित है वो आपको वीडियो में आगे आप जानेंगे इसके बारे में, तो वीडियो के लास्ट तक जुड़े रहिएगा। आपको बताऊंगी कि बच्चों के विवाह के लिए अगर कोई भी उपाय काम नहीं कर रहा, आप कर कर के परेशान हो गए हैं, थक गए हैं, तो एक छोटा सा काम कर लीजिएगा। देखिए, इस काम को पितृपक्ष में ही कर लीजिए। पितृपक्ष के आप कुछ महत्वपूर्ण दिन हैं जिनमें भी लगातार कर सकते हैं और सात दिन लगातार भी कर सकते हैं इसको। और अगर आप जैसे आपका मन चाहे इन दिनों में जब जब भी चाहें आप कर सकते हैं इस उपाय को। करना कैसे होगा इसको मैं बताऊं उससे पहले नमस्कार है आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आप बच्चों के विवाह के लिए अगर परेशान हैं, देखिए पितृपक्ष में बहुत सारे उपाय हैं, गायों के लिए, कुत्तों के लिए, कोए के लिए, ब्राह्मण भोज के लिए, है ना, पीपल में जल डालने के लिए, हर तरह का उपाय है कि आप अपने पितरों के नाम से उनको प्रसन्न कर सकते हैं और बच्चों का विवाह दोष दूर कर सकते हैं, यानी कि तब गुरु प्रसन्न होते हैं। लेकिन ये एक जो छोटा सा काम है इसको अगर आप कर देते हैं तो आप देखेंगे कि बच्चों के गुरु का दो, जो दोष है, क्योंकि उसी कारण से विवाह नहीं होता है जल्दी जल्दी, तो गुरु का दोष तुरंत समाप्त होगा। बेटा हो या बेटी हो, उनका विवाह दोष इन सात दिनों के अंदर आप जब जब भी करेंगे इसको तुरंत समाप्त होगा, आपको खुशखबरी मिलेगी, यानी कि रिश्ता आएगा। और जो रिश्ता आएगा वो जब गुरु प्रसन्न होंगे तो वापस भी नहीं मुड़ेगा, इतना भी आप जानते हैं, रिश्ता होगा ही होगा। आपको करना क्या है, एक तो आ, मुझे नहीं मालूम कि आजकल घरों में जल कहाँ रखा जाता है पीने का। बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि हमारे तो जल फ्रिज में ही रहता है, हम वहाँ से बोतलें निकालते हैं और पीते हैं। आ, कुछ लोग कहेंगे कि हमारे जल जो है वो बड़े बड़े कोई टंकी रखी हुई है या कुछ ऐसा है वहाँ पर रहता है, लेकिन वो जल पीने का नहीं होता है। बड़ी टंकियों में पीने का जल आपके पास आपके मटकों में रहता हो तो मटकों में रहता है आपके जल पीने का, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन मुझे लगता है आजकल शायद इस तरह के मटके बहुत कम घरों में देखने को मिलते हैं।
आपके फिर भी कहीं ना कहीं खाना बनाने के लिए जल रखा हुआ हो, एक बाल्टी जल रखा हो, एक स्टील का कोई बड़ा सा बर्तन जल का भर के रखा हुआ हो, छोटी टंकी कोई भर के रखी हुई हो, कहीं भी आपके जल रखा हुआ हो, वहाँ आपको इस उपाय की शुरुआत करनी है। आपको लेना है सिर्फ और सिर्फ एक चावल का दाना, एक ही चावल का दाना आप ले लीजिए। आप ज़्यादा लेते हैं आपकी इच्छा है, लेकिन मैं तो कहूँगी इस उपाय में सिर्फ एक चावल का दाना आप ले लीजिए। और एक चावल का दाना आप लेकर जहाँ आपके जल पीने का रखा हुआ है वहाँ पर किसी बर्तन में, किसी कटोरी में या छोटी सी एक प्लेट हो, उसमें इस एक चावल के दाने को आप रख दीजिए। वहाँ पर रखने के बाद हाथ जोड़कर नमस्कार करिए और अपने पूर्वजों को, आपको नहीं मालूम कि आपके कौन से पूर्वज हैं, लेकिन जाने अनजाने में जो भी आपके बड़े हैं, जो इस यहाँ से स्वर्ग सिधार गए हैं पृथ्वी लोक से, उनको नमन करते हुए, आपको किसी के बारे में पता ही नहीं है, आप किसकी कल्पना करेंगे, फिर भी आप उनका नाम लेते हुए नमस्कार करते हुए वो चावल का दाना एक वहाँ पर जहाँ रखा है वहाँ नमस्कार कर दीजिए। और चावल का दाना फिर बाद में आप वहाँ से एक उठा लीजिए, कटोरी यानी कि जिसमें रखेंगे आप उस कटोरी को ही वापस वहाँ से उठा लीजिए। अब एक लोटा जल भर लीजिए और जल में अगर आप चाहें तो एक चुटकी तिल और थोड़ा सा एक चुटकी चीनी डाल लीजिए, एक बताशा डाल लीजिए, कुछ भी एक मीठा डाल लीजिए। अब अगर आपके लोटा, अगर आपके पास दूध आप डालते हैं तो तांबे का नहीं लीजिए, और अगर आपने कच्चा दूध नहीं डाला है, खाली तिल और आपने मीठा ही डाला है तो आप तांबे का ले सकते हैं। ये लेने के बाद अब आपको अगर आपके घर में भोलेनाथ का शिवलिंग है तब तो बहुत अच्छी बात है, आपको घर में ही कर लेना है इस उपाय को, कहीं बाहर जाना नहीं है। और अगर भोलेनाथ का शिवलिंग नहीं है तो फिर नज़दीक के किसी मंदिर में जाइए। ये चावल का एक दाना, अभी आप सोच रहे होंगे कि ये चावल के दाने तो हमेशा भोलेनाथ को अर्पित किए जाते हैं, जल भी अर्पित किया जाता है, तो अब ये गुरु को समर्पित कैसे होंगे? आप सुनिए आगे, जानिए कि किस तरह से गुरु को समर्पित होंगे और पितृदोष आपका समाप्त होगा। यहाँ से आप देखेंगे इस एक दाने को भोलेनाथ को अर्पित कर दीजिए, यानी कि शिवलिंग पर रख दीजिए। और रखने के बाद अब जो एक लोटा जल है आपके पास, जो आप लेके आई हैं, उस एक लोटा जल से आप भोलेनाथ का अभिषेक करिए, नमः शिवाय नमः शिवाय का जप करते हुए। जितना भी लोटा जल आपका जब तक पूरा समर्पित नहीं होता, धीरे धीरे एक धार के रूप में, तब तक आप नमः शिवाय का जप करते रहें। अब आप कहेंगे कि ये तो हमेशा ही करते हैं, नहीं, इस एक चावल के दाने के ऊपर से जो जल बहकर जा रहा है माँ पार्वती के हस्तकमल पर, ये जल जो बहकर माँ पार्वती के हस्त कमल पर जा रहा है, माँ पार्वती के हस्त कमल से होता हुआ जब नीचे जाता है ये जल जलहरी से, तो वो पितरों को जा रहा है आपके। ये जल जो एक चावल के दाने से शिवलिंग के ऊपर से होकर माँ पार्वती के हस्त कमल से नीचे बह रहा है, ये आपके पितरों को तृप्ति दे रहा है, आपके पितरों का तर्पण कर रहा है, आपके पितरों के पास पहुंच रहा है और पितर आपके यहाँ से प्रसन्न हो रहे हैं। और पितरों का प्रसन्न होना माने गुरु का स्ट्रांग होना। बड़े बुजुर्ग जो होते हैं, क्योंकि गुरु बृहस्पति देव भी आ, सभी देवताओं के गुरु हैं, सभी के बड़े हैं, तो हमारे भी तो बड़े हैं ना जो हमारे पितर हैं। तो गुरु बृहस्पति देव हमारे कहते हैं ना कि अपने माता पिता को प्रसन्न रखिए, उनका आदर सम्मान करिए, आपका गुरु हमेशा हमेशा स्ट्रोंग रहेगा। तो उस तरह से जब पितरों को वो जल जा रहा है तो आपके पितर प्रसन्न हो रहे हैं, तो बच्चों की जन्म कुंडली में गुरु स्ट्रोंग हो रहा है। तो गुरु स्ट्रोंग के होते ही आपको तुरंत और तुरंत आप सात दिन इसको लगातार कर लीजिए। आप इसको बीच बीच में छोड़ के भी कर सकते हैं, सात बार जैसे अमावस्या आएगी उस दिन भी कर लें, एकादशी को भी कर लें, उससे पहले आप नवमी को भी कर लें, मातृ नवमी होती है, उससे पहले आप पंचमी को कर लें, चतुर्थी को कर लें। सात बार आप इस उपाय को कर लीजिए। सात बार उपाय को करते ही हाथ जोड़कर नमस्कार करें। जब जल आप अर्पित कर दें उसके बाद से बच्चों के विवाह की कामना करें। अगर बच्चों के नाम लेकर आप कामना करते हैं तो बहुत जल्दी पूर्ण होगी। बच्चे खुद भी इस उपाय को कर सकते हैं ये उपाय, और बच्चों के विवाह योग बनने में देरी ही नहीं लगेगी। बहुत आसान सा एक चावल के दाने का उपाय, मुझे लगता है शायद सबको पसंद आया होगा ये उपाय, छोटा सा बिना किसी खर्चे का। सब बच्चे या उनके माता पिता करेंगे तो तुरंत बच्चों की शादी विवाह तय होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें। Thanks for watching.